हेलो एवरिवन तो बहुत बहुत स्वागत आपके हमारो किचन में और आज हमारो किचन में बनाएंगे कलागंद वो भी मिल्क पॉडर से यह मैंने पहले भी बनाया हुआ है लेकिन उसका जो कलर था वो थोड़ा सा चेंज था तो किसी ने मुझसे पूछा था कि इसका कलर थोड़ा सा वाइट होना चाहिए था तो इसलिए मैंने यह दोबारा मिल्क पॉडर से बनाया है क्योंकि पिछली बार मैंने यह मावे से बनाया था मिल्क पॉडर से जो हमने मावा बनाया था तो इसलिए मैंने डारेटली आज मिल्क पॉर्डर से बनाया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्डन हो सकता है तो इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखिएगा लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोग इससे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा क आपने अभी तक हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और जो बैल आइकन उसको भी प्रस कर दीजिए ताकि हमाले आने वाले वीडियो आप तक जल्से जल्स पहुंचे तो सबसे पहले मैं यहां पर लूँगा दूद यह एक कप दूद है यहां पर मैंने टून दूद तरह ड़िए अब चीने डालने के बाद हमेंके सारे के सारे इंग्रीड towns को मिलना है अच्छे से लेकी स्क्रीड़ी मदर लीजिक्टर ऑkt चीज़ कि ख lado क्या करें लेकिए एहां पर अभी मेरा गड़ी्डा बंद है और में खाली लिस सारी के सामागरी को मैं मिला रहा हू अब यहाँ पर मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ दो चमच देशी घी आप चाहें तो रिफाइंड ओयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं लेकिन देशी घी से थोड़ा सा टेस्ट और अच्छा आता है तो यहाँ पर मैंने दो चमच देशी घीडा लिया है अब इसको भी हम यहाँ पर इसको अच्छे से मिला लेंगे अभी आपको ज़्यादा टैंशन लेने की कोई ज़रूत नहीं है अगर इसमें लाम्स पढ़ रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं लेकिन जब आप इसको हीट देंगे तो यहाँ पर आप मैं गैस ऑन कर रहा हूं अब गैस ऑन करने के बाद जो फ्लेम है मैं लो टू मीडियम की ब बुट पकाना है बिल्कुल भी मच फूड़ेगा अभी क्या है कि हम एक अला इंद के अंदेर थोड़े बहुत दाने होने चाहिए तो इसके लिए क्या हम कर रहे हैं कि थोड़ा सा मैंने आदा चमिच नीबु का रस ले लिया अगर आपके घर पर नीबू नहों अगर आप पढ़े जाते तो अब यहां पर आप देख पा रहे हैं कि जो हमारा मावा जो तयार हो उसके अंदर बहुत अच्छे दाने पढ़ गए यानि अभी जो हमारा कला कंदे वह बहुत अच्छा बनेगा तो पांस से दस मिनट ही मैं इसको चलाया जो की कंसिस्टेंसी जमने के लायक हो चुकी है यहां पर मैंने अपना फ्लेम बंद कर दिया है अब इसको हमें ऐसे नहीं छोड़ना है क्योंकि कड़ाय भी बहुत गरब होगी तो इसे हमें कम से कम दो से तीन मिनट तक अच्छे से चला लेना है जब यह थोड़ा ठंडा हो जात साथ ही मैं इसके ऊपर पिस्ता और बादाम से इसको गारिश कर रहा हूं ताकि हमारी बर्फी वह बहुत इच्छी दिखें तो देखिए यहां पर इसको मैंने ठंडा करने के लिए छोड़ दिया तो यहां पर दिमूल्ड करने के लिए मैंने एक प्लेट ले लिया है साथ ह यहां पर यूजिली कलाकन का चौकोर शेप होता है तो मैं वही शेप की बर्फी को यहां पर काट रहा हूं साथ ही हम चागो की मदद से इसको नीशे से भी अच्छे से किलियर कर लेंगे ताए कि जो हमारे पीसे हैं वह बहुत असानी के साथ बहार निकाला है तो आप है और जुसका कलर है यह कलर भी एकदम वाइट है तो जिसका कोशन था उनमें भाई के लिए मैं बूलना चाहता हूं कि यह देखिए हमने वाइट बर्फी भी बनाई है तो आप भी ऐसी बर्फी अपने घर पे बनाए और हमार साथ ऐसे जुड़े रहें तो फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में तब तक के लिए बबाई थैंक्स पूर वाचिंग गाईज